नमस्कार दोस्तों, आप इस समय जो है हम लोग बनारस में हैं और कहाँ हैं? पप्पू की चाय की दुकान पे। पूरे देश और दुनिया भर से लोग जो है भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री पद के प्रत्याशी नरेंद्र मोदी के समर्थन में आए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं madhavi latha जी भी हैं जो कि हैदराबाद से ओवैसी साहब के खिलाफ चुनाव लड़ी हैं। आपका India News बहुत स्वागत करते हैं। पहले तो हम लोग बनारस के बारे में बात करते हैं। बनारस में आपने क्या क्या देखा अभी?
हमने शंकर भगवान को देखा है, उसके बाद हमने अन्नपूर्णा देवी को देखा है, उसके बाद हमने यहाँ के तेलुगु लोगों का संगठन एक है तो उनसे जाके मिले हैं, उसके बाद हमने भाजपा ऑफिस जाके आए हैं, उसके बाद गंगा आरती को देखा है हमने, यहाँ के लोगों से मिले हैं, यहाँ का प्यार लिए हैं।
अरे क्या बात,
अब बताइए यहाँ का जोश देखे और क्या देखना है।
यहाँ पे आपने मोदी का जादू देखा।
अरे ऐसा जादू कि आप जिंदगी भर भूलोगे नहीं, ऐसा जादू देखा है, सही नहीं आप।
मुझे लगता है कि madhavi latha जो है हैदराबाद में जादू दिखा के अब यहाँ के लोगों को भी जादू दिखा रही है, है ना?
<laughs> भैया जो जो मोदी भाई को अपना गुरु मानते हैं, अपने बड़े भाई मानते हैं, वो भी इस जादू के चक्कर में पड़ जाते हैं।
अच्छा, मुझे ये बताइए कि हैदराबाद में जब चुनाव हो रहा था तो madhavi latha का नाम बड़ा बाद में आया। नाम आया तो ऐसी तेजी के साथ आया कि किसी को अंदाजा ही नहीं लगा कि madhavi latha इतनी ताकत से चुनाव लड़ेंगी। आपने तो वहां सबके छक्के छुड़ा दिए।
भैया आपको लगता है कि हमने चक्की छुड़ा दिया, लेकिन मुझे लगता है हमने सत्य को सबके सामने लेके आए। झूठ के जो झूठ के ऊपर जो झूठ के ऊपर एक पर्दा था उसको फाश कर दिया हमने।
अच्छा, इसके पहले कभी आपका बनारस आना रहा हो? जब से मोदी दो हज़ार चौदह में प्रधानमंत्री बनी, उसके पहले कभी आपका आना हुआ था बनारस?
हाँ, दो हज़ार चौदह से पहले से लेकर हम अब तक आते, क्योंकि कार्तिक महीने में शंकर भगवान का हम आराधना करते हैं, तो कार्तिक सोमवार यहाँ पे हम हर साल आते हैं।
कितना बदला है बनारस, आपको क्या लगता है? क्योंकि आप अगर हवाई जहाज से आई होंगे तो आपने वो रोड देखा होगा, अगर ट्रेन से आई होंगी तो आपने वो स्टेशन देखा होगा, सड़कें देखी होंगी, और मुझे लगता है कि जब काशी विश्वनाथ कॉरिडोर देखा होगा तो फिर तो आपकी आंखें बहुत कुछ कहती होंगी, आपका दिमाग और दिल भी बहुत कुछ कहता है।
इसके पहले भगवान से प्यार तो वैसे हम सबको है, लेकिन आने में लगता था उफ, अब आने का ओह इतना फर्क है, इतना फर्क है। अभी गलियों में मोहल्ले में चलने में मजा आ रहा है। अभी Kashi क्या है, Kashi अपने गलियों के वजह से है, शंकर भगवान के वजह से। जब तक आप इस गलियों से पार कर नहीं जाओगे, चल कर नहीं जाओगे, आपको मिठाई दिखना चाहिए, आपको छाछ दिखना चाहिए, ये सब दिखना चाहिए। लोग सारे प्रांत से आते हैं, उनकी भाषा को सुनना चाहिए, आपको पान के डब्बे देखते जाना चाहिए। और रोड पे जो चीजें है ना, एक, एक जैसे कि हम लोग कहते हैं ना मेले में जो जैसे बेचते हैं, ये सब देखते हुए जाना मजा आता है काशीनाथ के पास। लेकिन इसके पहले इतना खराब था यहाँ, सड़क, यहाँ मोहल्ले, लेकिन अब इतने साफ और इतना ऑर्गेनाइज्ड हो गया है और ऊपर से कॉरिडोर इतना बढ़िया बना है, पूरे घाट इतने ऑर्गेनाइज्ड, इतने क्लीन है, काफी फर्क आ गया है, बहुत बहुत। और गंगा मैया के पास आप जो वो अप्रोच जो दिए हैं, जिस प्रकार से नाव है, जिस प्रकार से वो टूरिज्म है, fantastic, I would say it's awesome.
भाई हम लोग अंदर चाय की दुकान पे चर्चा, चाय पे भी चर्चा करेंगे, आपके साथ चाय भी पियेंगे। हाँ यार चाय पिलाइए भाई, पप्पू की चाय की। यहाँ पे आने का मन कैसे किया आपका पप्पू की चाय की दुकान?
भैया हमारे प्रधानमंत्री बहुत चर्चे में रहते हैं चाय के लिए, तो हमने सोचा बनारस आकर अगर हम चाय पे चर्चा न करेंगे तो जिंदगी के सबसे बड़ा मजा खो बैठेंगे हम। भैया चाय के वजह से लोग इतने कमा लिए जिंदगी में, है नहीं बात। दार्जिलिंग चाय बोलते हैं, अस्साम चाय बोलते हैं, और चाय के वजह से यूनानी आयुर्वेदम भी आगे बढ़ती है, है नहीं भैया साहब। और चाय के वजह से गोरे चिट्टे सुबह सुबह स्टाइल से पीते हैं, स्लिमिंग सेंटर्स चलते हैं। ऐसी है चाय की ताकत। तो वो चाय पे हम आज करेंगे बढ़िया सा चर्चा। पप्पू भैया आपके हाथ से एक बढ़िया चाय दे दीजिए और मोदी भाई के बारे में हम बढ़िया चर्चा करेंगे, वो भी चाय के ऊपर करेंगे।
देखिए यहाँ पे चाय की चर्चा हम लोग की चल रही है। पब्लिक तो बहुत है, पब्लिक तो बहुत है, लेकिन यह है कि उसका बड़ा आनंद आ रहा है। माधवी जी मुझे ये बताइए, आपने इतनी बढ़िया बातें करती हैं, इतना वायरल हो जाता है, ये सब किस कौन बताता है आपको?
माता रानी, शंकर भगवान, हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति, हमारी सनातन धर्म, थोड़ी झूठ बात करना है हमको, हमको तो सच बात करना है, तो सोचने की डर नहीं है ना, जैसा आया वैसा बोल लिए।
और आपकी बातें भी बवाल मचा देती हैं, वायरल हो जाती हैं, सवाल उठने लगते हैं,
सवाल वो लोग उठते हैं जो डर जाते हैं, सवाल वो लोग उठाते हैं जो डर जाते हैं।
तो आप डरा देती हैं।
मेरे हिसाब से चाय को ना ऐसा करके पीना चाहिए ना, हाँ ऐसे पी लेंगे अभी अपन।
ये चाय चाहिए
वाह बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया है चाय।
पप्पू भाई, क्या चाय में मिला दिया आपने माधवी जी के?
प्रेम मिला दिया कि अब हम ये आते रहे, हमेशा चाय पीते रहे।
कह रहे हैं कि प्रेम मिला दिया, प्रेम।
हाँ जी, यही तो कह रही हूँ हम कि चाय मिलाने में जो प्यार है, चाय पिलाने में जो प्यार है, चाय वाले हमारे प्रधानमंत्री का देश चलाने में जो प्यार है, वो क्या जाने सामने वाले।
महादेव।
अच्छा, कितने दिन रहने का इरादा है यहाँ पे?
भैया सच बताऊं तो एक बड़े चाय पे चर्चा, उसके बाद जरा राम लल्ला को देने निकल देखने निकल पड़ रहे हम।
चलिए माधवी जी, हम लोग चार तारीख को मिलते हैं और फिर आपसे विस्तार से बात करते हैं। तो ये आपने देखा ना कि कितनी बढ़िया गर्मा गर्म बात हो रही है चाय पे, और जिस तरह से इन्होंने उदाहरण दिया कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस तरीके से चाय को लेकर बातें करते हैं और चाय बहुत कुछ बदल देती है। तो हम इंतजार करेंगे कि चार तारीख को रिजल्ट क्या होंगे, तो हम लोग एक बार फिर से चर्चा करेंगे। दीपक के साथ मैं अरविंद चतुर्वेदी, India News, बनारस।